हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? मैं डॉक्टर खालिद रहमत, होम्योपैथिक बायोकेमिक मैं लास्ट 15 इयर्स से प्रैक्टिस कर रहा हूँ। आज का मेन टॉपिक जो है lossofappetite, भूख का ना लगना। आजकल देखा गया है कि हर घर में ये प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा मिल रहा है, चाहे वो बच्चे हों, जवान हों, बूढ़े हों, सभी को एक ही समस्या है, भूख का ना लगना। उसका मेन कारण है जंक फूड का ज़्यादा इस्तेमाल करना। जंक फूड जब बॉडी के अंदर में जाता है तो लीवर जो प्रॉपर तौर पर काम करना चाहता है तो वो नहीं कर पाता है, जिसकी वजह से भूख कम लगता है। लीवर का मेन फंक्शन जो होता है वो खाना को ऑब्जर्व करता है और विटामिन ए, विटामिन B12 और विटामिन डी उसको हर हाल में चाहिए। और वो अगर कोई भी विटामिन ए, विटामिन B12 या विटामिन डी ज़्यादा इस्तेमाल कर रहा है तो वो लीवर क्या करता है कि जो विटामिन उसको दरकार है वो ब्लड में चले जाता है और बाकी जो है वो अपने आप लीवर अपने अंडर में ले लेता है। जिस तरह मैं एक एग्जांपल बता रहा हूँ कि जब कोई घर तैयार होता है तो घर में तैयार होने के लिए ईंट यानी ब्रिक का इस्तेमाल होता है। ब्रिक के बाद जब वो तैयार होता है तो वो एक दीवार नुमा शक्ल इख्तियार करता है। उसके बाद घर बनता है। घर बनने के बाद तब वो एक हाउस तैयार होता है। सेम बॉडी का सिस्टम भी वही है, जैसा सेल से टिश्यूज बनता है, बहुत से टिश्यूज से ऑर्गन तैयार होता है और ऑर्गन से बॉडी तैयार होता है। हम जिस तरह हेल्दी फूड बॉडी में लेंगे तो सेल भी स्ट्रांग होगा, सेल के साथ साथ टिश्यूज भी स्ट्रांग होगा, उसके बाद ऑर्गन स्ट्रांग होगा, तो ऑटोमेटिक बॉडी भी स्ट्रांग हो जाएगा। तो हमेशा आदमी को हेल्दी फूड खाना चाहिए। और लीवर और ब्रेन जो है एक बेस्ट फ्रेंड है। लीवर अगर कोई खाना उसका मन मुताबिक नहीं आता है तो वो ब्रेन नाराज हो जाता है। देखिएगा, ज़्यादातर जिसको भूख नहीं लगता है, जिसको लीवर का प्रॉब्लम क्रिएट हो जाता है, तो देखिएगा दिमाग जो है चिड़चिड़ापन आ जाता है, जिसकी वजह से कोई भी काम करने का मन नहीं होता है। तो दिमाग और लीवर का जो है तालमेल बहुत अच्छा होता है। अब आपको एक सिस्टम बता रहे हैं कि ये तो प्रॉब्लम आते ही रहेगा, जंक फूड भी इंसान खाते रहेगा, लेकिन उसका सोल्यूशन है कि उसको ठीक कैसे किया जाए। उसको ठीक करने के लिए हम होम्योपैथिक का 3 मेडिसिन तैयार किए हैं, जिसका नाम है ट्रिपल सी। ट्रिपल सी जो है वो सी से लिया गया है। C for China, C for Chelidonium, C for Carduus. तीनों को मिक्स करके मैंने एक कंपोजिशन तैयार किया है। पहला मेडिसिन जो है वो चाइना है। तो चाइना का जो मेन फंक्शन जो है वो हेमोग्लोबिन बनाता है। जब लीवर अपना काम करना छोड़ देता है तो हेमोग्लोबिन जो है वो बॉडी में बहुत कम हो जाता है, वो चाइना उसको रिकवर करता है। सेकंड मेडिसिन है चिलिडोनियम। चिलिडोनियम का मेन काम है कि लीवर के अंदर जो भी प्रॉब्लम है उसको वो ठीक करता है। जैसे सीबीआई जिस तरह अपना ड्यूटी देता है, तो चिलिडोनियम सेम ड्यूटी सीबीआई जैसा काम करता है लीवर के लिए। थर्ड नंबर जो मेडिसिन है वो कार्डुअस। कार्डुअस मर्डर टिंचर जो है वो जब बॉडी में जाता है तो वो लीवर को तो ठीक कर देता है, लेकिन गॉल ब्लैडर में स्टोन भी होने नहीं देता है। उसका मेन फंक्शन है। अब इसको तैयार कैसे किया जाएगा तो मैं बताता हूँ। मान लीजिए ये चाइना है 30 ml, second medicine है चिलिडोनियम और थर्ड मेडिसिन है कार्डुअस। आपको सिल्क पैक लेना है, उसके साथ आपको 100 ml का खाली शीशी लेना है और तीनों मेडिसिन को इसमें मिक्स कर देना है। तो मिक्स करके एक फॉर्म में तैयार हो जाता है। तो अब आप इसको कैसे यूज कीजिएगा मैं बताता हूँ। अब ये 3 मेडिसिन तैयार हो चुका है, चाइना, चिलिडोनियम और कार्डुअस। अब इसको खाने का तरीका है सुबह में, दोपहर में और रात में। खाने का आधा घंटा के बाद आधा कप पानी में 10 से 15 बूंद करके कम से कम 45 दिन खाना है। 45 दिन खाने के बाद आपको बहुत ही बेस्ट रिजल्ट मिलेगा। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो सब्सक्राइब करना ना भूलें।